Hello Namaskar dosto, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel study 54 mainpuri में। डियर फ्रेंड्स, आज है चौदह फरवरी एंड हम लोग आज तेरह एंड चौदह फरवरी दोनों ही डे की Current Affairs के बारे में डिस्कस करेंगे। डियर फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड अगर आपको मेरे वीडियो हेल्पफुल लगते हैं तो प्लीज़ अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर कीजिए और लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए। चलिए चलते हैं आज के क्विक रिवीजन पर। देख लेते हैं पहले हम लोग प्रीवियस वीडियो के क्विक रिवीजन। प्रीवियस वीडियो का क्विक रिवीजन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के कोटा चंबल रिवर फ्रंट पर स्थित करने हेतु कितने हजार किलो का सबसे बड़ा घंटा बनाया जा रहा है? तो कितने हजार किलो का? बयासी हजार किलो का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्र तल से दस हजार चवालीस फुट की ऊंचाई से गुजरने वाली निम्न में से किस टनल को Guinness book of world record में दर्ज किया गया है? तो अटल टनल रोहतांग को किसमें? गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में रिकॉर्ड किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है? विश्व बैंक के पूर्व सलाहकार प्रदीप शाह को निम्न में से किसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो किसका अध्यक्ष बनाया है? फाइजर इंडिया का। नेक्स्ट क्विक रिवीजन में क्वेश्चन क्या है? किस राज्य सरकार ने हाल ही में गैर कानूनी धर्मांतरण रोकथाम विधेयक 2022 के मसौदे को मंजूरी दे दी है? तो किसने दी है? हरियाणा ने। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्विक रिवीजन क्वेश्चन पर। केंद्र सरकार ने हाल ही में विदेशों से किस चीज के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो किस पर लगाया है? विदेशी ड्रोन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने ई रूपी वाउचर के सीमा को दस हजार से बढ़ाकर कितना हजार कर दिया है? तो कितना कर दिया है? एक लाख रुपए कर दिया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाम टाम की ताजा रिपोर्ट के मुताबिक ट्रैफिक इंडेक्स 2021 में दुनिया के सबसे भीड़भाड़ वाले शहरों में निम्न में से किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो किसे हुआ है? इस्तांबुल, जो कहाँ पर है? तुर्की में। नेक्स्ट देखते हैं, विश्व यूनानी दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो 11 फरवरी को विश्व यूनानी दिवस मनाया जाता है। चलिए डियर फ्रेंड्स, अब चलते हैं हम लोग आज के पहले क्वेश्चन पर। आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? भारत के गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने कौन सा पांचवा पोत भारतीय तटरक्षक बल को समय से पहले पहुंचा दिया है? तो कौन सा है? आईसीजीएस सक्षम।
देखिए, नौसेना अध्यक्ष कौन है? एडमिरल आर हरि कुमार हैं। भारतीय नौसेना की स्थापना कब हुई? 26 जनवरी 1950 को हुई थी। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी जान लेते हैं इस क्वेश्चन के हम। आईसी आईसीजीएस सक्षम के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। ये क्या है? ये एक पेट्रोल बेसल 30 एम एम गन से लैस है, ठीक है। और वजन कितना है इसका? 2350 टन इसका वजन है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का क्या है? किस संस्थान ने जीवा नामक कृषि पारिस्थितिकी आधारित कार्यक्रम शुरू किया है? तो किसने किया है? नाबार्ड ने शुरू किया है। नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या है? National Bank for Agriculture and Rural Development. इसका उद्देश्य क्या है? कृषक समुदाय को प्राकृतिक खेती की ओर ले जाना। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और भी जान लेते हैं। नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? 12 जुलाई 1982 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। इसकी मुद्रा क्या है? रुपया है। वहाँ के चेयरमैन कौन है? चिंताला गोविंदा राजूलू, ठीक है। इसका पर्पज क्या है? देखिए dear friends, agriculture and rural and credit planning के लिए ये लागू किया गया है, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एनसीआरबी के अनुसार किस भारतीय राज्य में विच हंटिंग के तहत सबसे अधिक हत्याएं हुई हैं? तो विच हंटिंग के तहत कहाँ पर सबसे अधिक हत्याएं की हुई हैं? झारखंड में। अब देखिए एनसीआरबी के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो इसकी फुल फॉर्म है। इसके अनुसार विच हंटिंग हत्याओं की संख्या के मामले में झारखंड के बाद ओडिशा दूसरे स्थान पर रहा है।
जादू टोने के अंतर्गत आते हैं।
विच हंटिंग के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। विच हंटिंग है क्या? जिन पर डायन का लेबल लगा हो या फिर जिस जिन पर जादू टोने के साक्ष्य पाए जाएं, तो वो किस कैटेगरी में आते हैं? विच हंटिंग की कैटेगरी में आते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के अनुसार 2021 डेमोक्रेसी इंडेक्स की विश्व रैंकिंग में भारत 46वें स्थान पर रहा है। अब देखिए इसकी रैंक क्या रही है? 9.75 के उच्चतम स्कोर के साथ नॉर्वे सबसे ऊपर रहा है। नॉर्वे की रैंक क्या रही है? 9.75, ये सबसे ऊपर रैंक पर रहा है। और 46वें स्थान पर हमारा क्या रहा है? इंडिया रहा है।
इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी देख लेते हैं। द इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट है, उसकी स्थापना कब हुई? 1946 में हुई। हेडक्वार्टर कहाँ है? लंदन में है। और ये democracy index and government broadband index भी जारी करता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने अपनी नई क्रेडिट पॉलिसी का ऐलान किया है। सेंट्रल बैंक ने ब्याज दरों में किसी तरह का बदलाव नहीं किया। आरबीआई ने रेपो रेट चार परसेंट पर बर, बरकरार रखी है। वहीं पर रेप, रिवर्स रेपो रेट भी three point three five percent पर बना रहेगा। कुछ आरबीआई के इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। देखिए, आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल 1935 में हुई थी। गवर्नर कौन है? शशिकांत दास हैं। हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचबीआई के सह खोजकर्ता नोबेल विजेता ल्यूक मॉन्टेग्नियर का निधन हो गया। इन्हें एड्स का कारण बनने वाले वायरस की खोज के लिए 2008 में नोबेल प्राइज प्रदान किया गया था। कब? 2008 में। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने स्माइल योजना का शुभारंभ किया। इस योजना के से ट्रांसजेंडर और भिखारियों का कल्याण होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? 2022 से 2026 तक योजना के लिए 335 करोड़ रुपए आवंटित किए किए हैं। इसमें दो उप योजनाएं शामिल हैं। ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के कल्याण के लिए समग्र पुनर्वास की केंद्रीय योजना और भीख मांगने वाले के समग्र पुनर्वास की केंद्रीय योजना। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट देख लेते हैं आज की हिस्ट्री के बारे में। आज की हिस्ट्री क्या है हमारी? पहला हमारा क्वेश्चन है, रेडियो को एक शक्तिशाली माध्यम के रूप में मान्यता देने के लिए हर साल तेरह फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है, जो क्या करता है? विविधता को बढ़ावा देने और अधिक शांतिपूर्ण और समावेशी दुनिया बनाने में मदद करने के लिए दुनिया के हर कोने से लोगों को एक साथ लाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस हर साल तेरह फरवरी को सरोजनी नायडू की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। किसके उपलक्ष्य में? सरोजनी नायडू के जयंती के उपलक्ष्य में। कब मनाया जाता है? तेरह फरवरी को। उनका जन्म कब हुआ था? तेरह फरवरी अठारह सौ उनासी को हुआ था।
वह अपनी कविताओं के कारण अपने उपनाम नाइटिंगेल ऑफ इंडिया या भारत की कोकिला के नाम से प्रसिद्ध थी। चलिए देख लेते हैं आज की हिस्ट्री के बारे में कुछ अन्य फैक्ट। 14 फरवरी 1956 में पंजाब के गुरदासपुर जिले के कलानौर में मात्र 13 वर्ष की आयु में अकबर को मुगल सम्राट बनाया गया। क्या बनाया गया? मुगल सम्राट बना दिया गया था अकबर को 13 वर्ष की आयु में ही। कब बनाया गया? 14 फरवरी 1556 ईस्वी में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका देखते हैं। बादशाहों में अकबर ही एक ऐसा बादशाह था जिसे हिंदू मुस्लिम दोनों वर्गों का बराबर प्यार और सम्मान मिला। उसने हिंदू मुस्लिम संप्रदायों के बीच की दूरियों को कम करने के लिए दीन ए इलाही नामक धर्म की स्थापना की थी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट आज की इंपॉर्टेंट हिस्ट्री देख लेते हैं। आज के ही दिन 14 फरवरी 2022 में स्टीव चैन, चाड हर्ली और जावेद करीम ने वीडियो साझा करने के लिए यूट्यूब नाम की वेबसाइट को पंजीकृत कराया था। आज इसकी लोकप्रियता का आज ये आलम है कि हर महीने तकरीबन एक अरब लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट आज की हिस्ट्री। आज के ही दिन 14 फरवरी 2019 में जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले में सुरक्षा कर्मियों की बस, बस पर बम हमले से 40 सुरक्षा कर्मियों की मौत हो गई थी। जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे पर हमलावर ने विस्फोटक भरी कार से सीआरपीएफ काफिले की बस को टक्कर मार दी थी, जिससे क्या हुआ था, 40 सुरक्षा कर्मियों की मौत हो गई थी। डेट आप याद रखेंगे 14 फरवरी 2019। तो डियर फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही रखते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए नमस्कार, हैव ए नाइस डे।